यह TX7 Android Car Studio है और इसमें boot logo setting के लिए setting पर OK करना है then car setting पर OK करना है then सबसे last extra setting पर OK करना है password देना यहाँ पर 1,2,3,4,5,6 then OK करना है then यहाँ पर option आएगी नीचे logo setting का यह logo setting इस पर OK करना है और इस पर OK करने बाद आप देख सकते हो वह सारे कार की brand की company यह कार की logo आ रही है कार की brand की तो आप यहाँ पर select कर सकते हो कोई भी मैं यहाँ पर Nissan को select करके set logo पर OK किया यहाँ पर set logo successfully तो इस टाइप से यहाँ पर यह logo set हो चुकी है जिसको check करने के लिए मैं इसका power off करके on कर रहा हूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह boot logo निशान क्या रही है तो इस टाइप से इसमें आप logo set कर सकते हो एंप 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 लिए एंप झाल झाल झाल